So welcome back friend, आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। सो मेरा नाम है विवेक। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं ग्रेविटेशन, जो Maharashtra board का science and technology part one जो हमने स्टार्ट किया था उसको वीडियो थ्री। तो basically first and second video जो था हमने इससे पहले अपलोड कर दिया है, तो ये हमारी थर्ड वीडियो होगी। सो let us start. अब देखो, अगर इस लेक्चर सीरीज के आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको क्या करना है, टेलीग्राम चैनल पे इस चैनल को ज्वाइन कर लेना है। जैसे ये लेसन ख़त्म होता है वैसे वहाँ पे आपको मैं इस लेक्चर सीरीज की पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। अगर इसका कंटेंट पसंद आता है तो please subscribe and like share this channel, ठीक है। सो, आज हम बेसिकली देखने वाले हैं सेंटर ऑफ मास। लेकिन सेंटर ऑफ मास से पहले हमने लास्ट लेक्चर सीरीज में क्या देखा था कि हमारा ये जो फोर्स है, वो फोर्स, ये जो यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन है वो उनके बीच में, इट सपोज हमारे पास दो बॉडीज हैं, ओके, तो इनके बीच में ये जो फोर्स है वो किससे प्रोपोर्शनल है, तो ये जो फोर्स होता है वो directly proportional to the product of their masses and inversely proportional किससे होता है, तो inversely proportional to the square of distance between them. उसके बाद हमने ये भी देखा था कि ये जो जी है, जी को क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन या यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, उसका यूनिट देखा था हमने। उसके बाद उसकी वैल्यू भी देखी थी, ओके। सो इस इस वीडियो में हम बेसिकली देखने वाले हैं कि ये जो सेंटर ऑफ मास है, सेंटर ऑफ मास का मीनिंग क्या होता है। देखो, अब देखो, बहुत बार आपने ये देखा होगा कि क्लास में कोई ऐसा स्टूडेंट होता है जो अपने एक उंगलियों के ऊपर पूरा बुक को घुमाता है। तो ऐसा पॉइंट, ओके, ऐसा पॉइंट जिसको हम अगर जिसके ऊपर हम जिसको हम पकड़ ले, ओके, तो उसके ऊपर पूरे बॉडी का मास, ओके, बैलेंस हो सकता है। ऐसे पॉइंट को हम बोलेंगे सेंटर ऑफ मास। जैसे अगर मैं बोलूँगा एग्जांपल से कि ये हमारा एक ऑब्जेक्ट है एंड मैंने सपोज यहाँ पे अपनी उंगलियों से उसे पकड़ा है, तो इसके आजू बाजू ये जो ऑब्जेक्ट है घूम सकता है। तो ये जो पॉइंट हुआ ना, तो ये जो पॉइंट हुआ उसे बोलते हैं सेंटर ऑफ मास। अब इसका साइंटिफिक अगर नोटेशन देखेंगे या अगर हम साइंटिफिकली समझना चाहेंगे कि सपोज हमारे पास एक स्टोन है, अभी मालूम है हमारे पास स्टोन में बहुत सारे पार्टिकल होते हैं। सपोज यहाँ एक पार्टिकल है, यहाँ एक पार्टिकल है, यहाँ एक पार्टिकल है, यहाँ एक पार्टिकल है। तो देखो, सपोज इस पार्टिकल का मास है m1, इस पार्टिकल का मास है m2, इस पार्टिकल का मास है m3 एंड इस पार्टिकल का मास है m4। तो ये सभी पार्टिकल के मास जहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड होते हैं, ओके, जहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड होते हैं, it means that the point at which the mass of a whole body it's concentrated, this point is known as center of mass. Means ऐसा पॉइंट जहां पे पूरे बॉडी का मास कॉन्सेंट्रेटेड होता है एंड जिस पॉइंट से हम उस बॉडी को बैलेंस कर सकते हैं, ऐसे पॉइंट को हम बोलेंगे सेंटर ऑफ मास। तो इस कंडीशन में सभी पार्टिकल का जो मास है वो इस पॉइंट के ऊपर कॉन्सेंट्रेटेड है, तो इसीलिए ये क्या हो गया हमारा centre of mass. Okay, I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा।
एक बार डेफिनेशन देख लेते हैं कि सेंटर ऑफ मास क्या होता है। जस्ट अ सेकेंड, कि सेंटर ऑफ मास क्या होता है? The mass of an object can be assumed to be concentrated. Okay, the centre of mass of an object is a point inside और outside the object at which the total mass of an object can be assumed to be concentrated. अभी हमें ये ध्यान देना है कि ये जो सेंटर ऑफ मास वाला जो पॉइंट है ये बॉडी के अंदर भी हो सकता है एंड बॉडी के बाहर भी हो सकता है। तो हमें उतना ही ध्यान देना है कि पूरे बॉडी का मास जहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड होता है उसे हम बोलेंगे सेंटर ऑफ मास। अब दूसरी चीज़ ये है कि अगर सपोज कोई ऑब्जेक्ट जो है, अब हम देखेंगे circular motion, uniform circular motion and magnitude of the central centripetal force. देखो एक्चुअली अगर कोई भी ऑब्जेक्ट जो होता है अगर सर्कुलर पाथ में ट्रैवल करता है तो हमें पता है कि सेंटर की तरफ एक फोर्स लगता है जिसे हम बोलेंगे सेंट्रिपिटल फोर्स, एंड एक फोर्स जो लगता है सेंटर से बाहर की तरफ means away from the centre, उसे बोलेंगे, अ, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। अब देखो जैसे जैसे ये बॉडी मूव करती है तो इसकी जो स्पीड की जो डायरेक्शन होती है वो अलोंग द सरकमफ्रेंस होती है। स्पीड की जो डायरेक्शन क्या होती है, अलोंग द सरकमफ्रेंस होते हैं। इट मीन्स दैट स्पीड उसका चेंज नहीं होता, लेकिन वेलोसिटी की जो डायरेक्शन होती है वो कैसा होती है, वो होती है टेंजेंशियल। ओके, मीन्स टेंजेंशियल ये वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है। इसलिए हमें ऑलवेज ध्यान रखना है कि अगर कोई भी पार्टिकल सर्कुलर पाथ में ट्रैवल करता है, ओके, कोई भी पार्टिकल अगर सर्कुलर पाथ में ट्रैवल करता है तो वेलोसिटी की direction at the every point is changes. Okay, इसलिए हम जो भी ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन में ट्रैवल करता है ऐसे मोशन को हम बोलेंगे एक्सेलरेटेड मोशन। तो आपको इतना ही ध्यान रखना है कि सर्कुलर मीन्स यहाँ पे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन मीन्स क्या होता है कि at every point the velocity और द स्पीड इज कांस्टेंट। सपोज अगर कोई पॉइंट यहाँ पे है, ओके, सर्कुलर मोशन में कोई पॉइंट यहाँ पे है, तो इस पॉइंट पे अगर किसी पार्टिकल की वेलोसिटी 50 किलोमीटर पर आवर है तो यहाँ पे भी 50 किलोमीटर पर आवर ही होगी, यहाँ पे भी सेम, यहाँ पे भी सेम और यहाँ पे भी सेम। मीन्स एवरी पॉइंट पे उसकी जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट होगी, इसलिए हम बोलेंगे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। ओके, तो यहाँ पे जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट है। उसके बाद हमने ये देखा था कि जो फोर्स सेंटर की तरफ डायरेक्टेड होता है उसे बोलेंगे सेंट्रिपिटल फोर्स। ओके, तो यहाँ पे वही देखे हैं कि directed toward the centre is known as centripetal force. अब हम देखते हैं ये जो सेंट्रिपिटल फोर्स होता है एंड जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है इसका मैग्नीट्यूड क्या होता है। देखो सिंपली हमें मालूम है कि जो फोर्स सेंटर की तरफ डायरेक्टेड होता है वो सेंट्रिपिटल फोर्स होता है, लेकिन इसे कैलकुलेट कैसे करेंगे? तो ये जो सेंट्रिपिटल फोर्स होता है, सेंट्रिपिटल फोर्स की वैल्यू होती है M V square upon R. अब देखो ये जो फोर्स है वो सेंटर की तरफ डायरेक्टेड है तो इसे हम देंगे कौन सी डायरेक्शन, सॉरी इसे हम देंगे निगेटिव डायरेक्शन। कौन सी डायरेक्शन? Negative direction. And एक फोर्स जो आउटवर्ड होता है उसे हम बोलेंगे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी M V square upon R होता है, लेकिन ये होता है positive direction. It means that centripetal force and centrifugal force ये दोनों भी सेम फोर्सेस होते हैं, मैग्नीट्यूड सेम होता है, but they are opposite in direction. It means that अगर कोई फोर्स इस वाले डायरेक्शन में लग रहा है और इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो दोनों फोर्स के जो क्वांटिटी है वो सेम है। इट मीन्स दैट दोनों फोर्स एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते हैं एंड रिजल्टेंट फोर्स कितना आता है, जीरो आता है। तो centripetal force and centrifugal force ये दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होता है, that is the M V square upon R, लेकिन उनकी डायरेक्शन या तो प्लस होगा या तो माइनस होगा, इतना ही आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे हमारा जो सेंट्रीपिटल फोर्स है उसका मैग्नीट्यूड कितना निकला है, that is the M V square upon R. I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे चलते हैं कि एक कंडीशन है, उसके हिसाब से हमें क्या देखना है कि ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स है, ओके ध्यान दो कि ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स है, अभी ध्यान दो सिंपली सेंट्रीपिटल फोर्स जो होता है, सपोज कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे है एंड अगर यहाँ से उसकी तरफ सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है, सपोज ऑब्जेक्ट यहाँ पे है तो यहाँ पे डिस्टेंस कम है तो ऑब्वियसली सेंट्रीपिटल फोर्स ज़्यादा होगा। अगर मैं बोलता हूँ कि उसका रेडियस बढ़ जाता है, सपोज ऑब्जेक्ट यहाँ पे आ जाता है, तो इस कंडीशन में क्या हो रहा है कि हमारा जो पार्टिकल है एंड सेंटर है, यहाँ से सेंटर से उस पार्टिकल का डिस्टेंस या उस ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस बढ़ रहा है। तो जैसे ही डिस्टेंस बढ़ता है सेंट्रीपिटल फोर्स भी वीक हो जाता है। इट मीन्स दैट क्या सोच सकते हैं हम कि ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स है वो डिपेंड करता है आर के ऊपर। किसके ऊपर डिपेंड करता है? R. Means centripetal force and radius means circular path में जो प्लैनेट रोटेट कर रहा है उसके बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन है, तो उसी रिलेशन को हम इस लेक्चर में फाइंड आउट करेंगे। देखो यहाँ पे कुछ डेरिवेशन दिया है, डेरिवेशन को हम करने की कोशिश करेंगे। देखो सिंपली हमें पता है कि ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स है, ओके, तो सेंट्रीपिटल फोर्स का फार्मूला क्या है, that is the M V square M V square upon R. तो where M is the mass of planet, V क्या है velocity of the planet, R क्या है it is the distance of planet from the sun, क्योंकि हमें पता है कि प्लैनेट जो है स्टार का चक्कर लगा रहा है। ओके, सो ये जो आर है वो क्या है, distance of the planet from the sun. अब हम देखते हैं कि इसकी वेलोसिटी क्या होगी। अगर सपोज कोई प्लैनेट स्टार के अराउंड रोटेशन या रिवॉल्यूशन कर रहा है तो उसकी वेलोसिटी क्या होगी। So total distance travel upon total time, तो वेलोसिटी क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो अभी मालूम है कि ये जो जो प्लैनेट है कहाँ ना कहाँ इलिप्टिकल ऑर्बिट में ट्रैवल कर रहा है। ओके, इलिप्टिकल ऑर्बिट में ट्रैवल कर रहा है तो हम क्या करेंगे, ये जो पाथ है, ओके, ये क्या है, सरकमफरेंस है। सो हम डिस्टेंस की जगह हमने क्या लिखा, that is the circumference two pi r. ये कितना होता है, ये डिस्टेंस होता है two pi r. And T क्या है, T is the time period, मतलब उस उस प्लैनेट को स्टार के अराउंड चक्कर लगाने के लिए कितना टाइम लगा, that is the v is equals to two pi r upon T. अब देखो नेक्स्ट क्या है कि centripetal force is equals to one type of force होता है, that is the M V square upon R. तो सिंपली हम क्या करते हैं, put the value of equation one in equation two, मतलब ये जो वैल्यू है हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन में पुट करेंगे। तो we get force is equals to mass, v square की जगह हम ओनली पुट कर रहे हैं two pi r upon T का होल स्क्वायर, क्योंकि वी का स्क्वायर है बट we की तो वैल्यू ये है, तो वी की जगह पुट करो, so we get two pi r upon T का whole square upon r already वहां पे प्रेजेंट है। तो अगर देखो यहाँ पे हम करते हैं कि two pi, two pi r upon T का होल स्क्वायर, अगर इसका होल स्क्वायर करूंगे तो फोर का क्या होगा, टू का क्या होगा फोर, पाई का पाई स्क्वायर, are का आर स्क्वायर एंड टी का टी स्क्वायर। ठीक है, ये वैल्यू मिल जाएगी। तो वहाँ पे वही वैल्यू लिख के है, ये वैल्यू लिख के है, अपॉन are है। तो ये जो आर है, ये वाला आर और ये वाला आर, एक एक आर कैंसिल हो जाते हैं, तो बचते क्या है हमारे पास, एक एक आर बचता है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, multiplying and dividing the above equation by r square. तो ऊपर ऑलरेडी एक आर प्रेजेंट था, तो हमने उसी आर के साथ आर स्क्वायर का मल्टीप्लिकेशन किया, आर स्क्वायर का मल्टीप्लिकेशन किया, so we get the r cube. तो मुझे ऊपर आर क्यूब मिल गया, नीचे आर ऑलरेडी प्रेजेंट था, सो आर इंटू, सॉरी नीचे आर प्रेजेंट नहीं है क्योंकि कैंसिल हो गया, सो हम नीचे आर स्क्वायर का मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो यहाँ पे आर स्क्वायर आ गया। सो नेक्स्ट इक्वेशन क्या मिलती है कि, अ, four m pi square r cube upon r square T square. तो ये जो आर क्यूब है ना वो हम नीचे लेके आएंगे, सो ये T square and r cube के नीचे चला जाएगा। लेकिन ये हमें, ये वाली इक्वेशन हमें मिल गई, लेकिन हमें पता है कि के प्लस का थर्ड लॉ क्या बोलता है, के प्लस का थर्ड लॉ ये बोलता है कि टी का square is directly proportional to the r का cube, means T square upon r cube is equals to constant. तो ओनली यही जो वैल्यू है के, ये वैल्यू हम कहाँ पुट करेंगे, यहाँ पे पुट करेंगे। सो ध्यान दो, इस इक्वेशन में पुट करने से यहाँ पे आ जाएगा के, क्योंकि T square upon r cube का वैल्यू क्या होता है, के होता है। तो यहाँ से ये हमें फोर्स की value, that is the centripetal force का रिलेशन मिल गया। तो हम यहाँ पे ये देख सकते हैं कि जो फोर्स है, force is equals to four m, sorry four pi square m upon r square and constant, means force is inversely proportional to the r square. It means that अगर हमारा आर की वैल्यू बढ़ती है तो फोर्स की वैल्यू कम होगी, ठीक है। इट मीन्स दैट डिस्टेंस बढ़ता है तो सेंट्रिपिटल फोर्स क्या होगा, कम होगा, एंड अगर डिस्टेंस कम होता है तो सेंट्रिपिटल फोर्स की वैल्यू क्या होगी, बढ़ेगी। So this is the relation between the force and the radius या distance of the planet from the star. तो वही उन्होंने नेक्स्ट, uh, स्लाइड में बताया है कि हमारा ये जो रिलेशन मिला है that is the F is equals to, यही क्या है, ये है हमारा सेंट्रीपिटल फोर्स, इसको ओनली एफ लिखा है। So four M pi square upon R square K. So thus the Newton concluded that the centripetal force, which is the force acting on the planet, is responsible and is responsible in circular motion inversely proportional to the square of distance between them. वो किससे, uh, इनवर्स कैसा प्रोपोर्शनल है, इनवर्सली। सो फोर्स एंड ये जो आर है वो एक दूसरे को इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। सो यही रिलेशन हमें दिखाना था एंड हमने वो दिखा दिया, ठीक है। आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। इसके रिगार्डिंग कुछ भी डाउट होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Uh, thank you for watching this video.